तकड़े वाली दुप चाहिए तरणी जाच चुकी है घर में आ चुकी है हमारा लंबा प्रेक कतम हो चुका है फाइनली बहुत सारे दुख के बात अब सुख आने का टाइम हो चुका है तो करते नहीं व्लॉग के शिरुवात इस जिन के साथ का सब काई पर वेलकम बैक टो सब्सक्राइब तो बहुत टाइम से सोच रहा था कि व्लॉग करूब लॉग करूब यह अर्सा आई नहीं रहता यह टाइम आई नहीं रहता क्योंकि बहुत प्रब्लम चलते गाड़ी में भी इवन अमरा जिकसर को हलत खराब है ड्योग का हलत थोड़ा खराब नहीं है तो फैरिंग टूड़ गया हलका सा तो फैरिंग भी चेंज करना है पर दो स्टीकरिंग करना है चलो ठीक है लाइफ है चलता रहेगा टाइम के साथ वह भी चेंज होगा सब कुछ अच्छा होगा एवरिधिंग और भी अल्राइट यहीं सोच के मागे चलते रहेंगे बट अबहु है में लेंड कर रहा हूओ मेरा कर रहा हो क्योंकि फिलाल जीन चलो किया है यहीं कर रहा हो फिए मुझे लीन होना थोड़ा ही पसंद नहीं मुझे गीन करना अच्छा लगता है मैं फिल यह उसके साथ का च्छेरिया निए देएंगे और अब मारा हैलमेट का जो हालत हो गया है गहिए ह切ना है कि इसके बाद पर अबनी सबस्क्राइब करें पर देखिए और नॉर्मल एमेज़न की उपर भी मुझे ऑटरी पर नहीं चाही है एक्चुली तो उसके लिए हम जाएंगे कैमेरा मार्केट वहां से जाएंगे सिटिसेंटर मॉल में मुझे ट्राइबॉट देखना है ओपर जो रिंग लाइट है वो भी चेक करना है कि क्या कॉस्ट है क्या नहीं वो सबका प्रोसेस होगा टायर चेंज होगा बहुत सारे ब् भी आ चुका है दूपर के टाइम में नहीं है आ रहे हैं देखो यह देखो यह देखो बाइक वाला वहां से घूम गया क्योंकि मार्च अंडिंग है बहुत तकडी वाली पॉलिस्ट चेकिंग चलू है क्योंकि उनका उनका कोटा पूरा करना है हमां को तो टेंशन नहीं है भाई क्योंकि हम ने सब प्रूफ हमरे साथ रखा है और अब श्याम के टाम से लिकनला को कि दूपर में थोड़ा खाना खाया थोड़ा रेस्ट किया और दूपर के टाइम निकलता हो तो पूरा वाट लग जाता है बॉड़ी का कि पसीना पसीना फिर इरिड़ेड हुज आ लागता है शाम के टाम में तोड़ा रिलैक्स लगता क्योंकि थोड़ा दुफल्का रहता तो अभी फिलाल ठ्यूक का हम वाश करेंगे उसके बाद चैनलुक तो विदाट रेकॉर्ड करेंगे पहले इसको वाश करवाना है क्योंकि बहुत गंदी होगी यहां पर क्रोशिट ह और यहां पर पूरा गंदगी छाहिए पुरे इसको वाश करता है फिर उसके बाद जाओंगा घर पर इसको रखोंगा पर जिक्सर लेकर आओंगा जिक्सर का हालत देखने लाएक है कि उसका पूरा ओइल निकल रहा है इंजिन के आश है तो उसके वज़े से पूरा मती है वह जम गया है तो वह तोड़ा गलत लग रहा है मुझे खराब लग रहा है इसलिए मैं पहरा वाच कर वक लेने वाला हो और कल उसको शायत मुसको पॉलिश कर लू देखते हैं अविड को से बाड़ी बात अगर वाइस प्रॉपर नहीं आता रहेगा एम रियली सॉरी क्योंकि इ सब्सक्राइब करते हैं मतलब जो इसका है त्रेट का है जो पंच वाला क्या उसको बोलते हैं वह भी समझ में नहीं आ रहा है वह नौमल यह अपने टेंपरी और रहा लगा उसके बाद हम देखिएंगे मांड कैसा है अच्छी तरीके से वाश हो गई है हमरे ड्यूक तभी पीलाल हाइवे के अपर थोड़ा रेव करता है कि वर्ट टाइम हुआ गाड़ी भागा है यह मैंने और वो क्रेजी है लगा वस तो हवे का आवाज आने वाला है बस मेरा कुछ भी आवाज आने नहीं वाला है क्योंकि नीचे से जो विंड रोकता है कप्ड़ा वाइक्वल अब निकाल दिया है तो ठीक है चलो खीचते उसको अब हाँ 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 ज्यादा नहीं खीचा वेके ट्राफिक वाला हिलाका है हमारा यह रोड पर जादा नहीं खीचने के लिए होता है बस कुछ ना कुछ तो डिस्टबंस आता ही आता है यह पूरा कर रोड क्लियर मिलेगा ना स्टार्ट से एंड तक ब्रीच आने तक तो बहुत मज़ा आएगा किचने के लिए पर वो नाइट के टाइम ही मिलता है पर दिन के टाइम में कभी नहीं मिलेगा आपको वो रोड खाल करने के मुझे शरम मा रहा एक्चली दिखाने के लिए कि कैसे दिखा हो अपको तो चलिया है मिलते अपने स्टाइल में तो अभी जिक्सार लेकर आ चुका हूं नियर भाई हूं इतना गंदा हाला तेना यह देखा हूं पर डस्ट ऊड रहा है उपर से आपको इंजीन का प पूरे लाइफ मेना इससे गंदा मैंने कभी गाड़ी नहीं रखा यह देखो यह पूरा ओल जमा हुआ है कि फोट कि पूरा एक्टी ओली के जो रहा है क्या मुझे पता नहीं हो मैकनिक और शित को दिखाना पड़े एक पर और यह फेरिंग उपर से पीछे वाला पार्ट चैन बहुत गंदी हालत है कि अच्छों आपको दिखाने वालत है एक्टी यह टायर है यह टायर तो हमारा जा चुका है हाड़ी अगले अगले दस-12 दिन भी नहीं 5-6 दिन के अंदर ही मैं पूरा चैन्ज करूंगा टैयर का पार्ट यह भी ओईल निकल रहा है यह से हमारा फेरिंग पूरा जा चुका है यह फेरिंग का यह वाला पार्ट ना ऐसे तूटा हुआ यही पूरा यहां तर जब मैने ओ тип मेरे और फेरिय यह पर ख़राब कर दिया इसलिए पुरा कफोर्ब है टृप आने मुझे टर्म का क् iba टर्टी क्या इैप दो को सब्सक्राद करोंगे यह वाला किसी देतों बाहर्ट कम को कुरता जायता है is सब पेरिंग मस्त है तो अभी फिलाल वाश करवात है क्योंकि उसके बगर आप मारे पास आप्शन नहीं है देखते हैं कि कैसे क्या होता है क्योंकि मुझे यह सब करवाना जरूरी है क्योंकि जो मेरा लॉंग राइट का प्लान है वह तो मैं जिकसर के उपर ही मारने वाला कि जिकसर के एवरिच और इसका जो पार्ट्स वगरा जो भी मिलता है मतलब अगर भार में जाओ तो मेभी ड्यूक का मुझे इश्यों आ सकता क्योंकि मेरा लंबा लंबा जाने का प्लान तो है बट सपोर्ट नहीं मिल रहा है यार थोड़ा हिल गया है मेरा फिलाल के लिए और बाकी का सपोर्ट होगा चलो ठीक है लाइप में बहुत कुछ करना है अगर साथ रहोगे सब कुछ हो जाएगा अच्छे से चले ठीक है मि ब्लॉक एंड नहीं किया कि बहुत सारा काम ता इवनिंग के टाइम में इसलिए वो कर रहा था तो अपको वो हेलमेट का जो मेरा कंडिशन हो दिखाना बागी था और आज अमीद भाई का ही पोना आया था और अगले हफते दो हफते में बहुत कुछ नया दिखने वाला है कि फैमिली में एक नया मशीन आ रहा है एक बड़ा मशीन आ रहा है एक फोर विल ड्राइव आ रहा है और वो देखने लायक है उसका ब्लॉक शूट करूं गई बट वह थोड़े सस्पेंस सकने वालो बहुत सारी सस्पेंस वाले चीज़े में बताने वालो फिलाल बता देत या गोप्रो के पर वह वाइस क्लियर आ रहा है तो कोई इस्यू निये नॉमली इसके पर यह मैं लगा लूँगा परे मैं नहीं बोला कि वापर जागे माउन पकर लेना है तो वो लेते फिलाल अभी मैं जागा बना लेता कि घर में कोई है नी मंबी गई अबार अच्छी यह भार भाई यह दिली में सब अपने अपने जगा पर तो थोड़ा श्राइडर शेफ बरेंगे तो वो थोड़ा वाड़ी में इन वाल है पहले से और फिलाल अभी चार बचे में निकलने वाला हो एक गाले की बुकिंग करने के लिए में भी अगर पसंद आई तो बुक क चलेगा पर उसको सस्पेंस रखेंगे अगले व्लॉप में कि यह व्लॉप में सब कुछ ड़ने मजा नहीं आएगा तो यह व्लॉप करते हैं यह पैं थैंक यह सो मच एचने ब्रण फोर गिविंग यह वैलोबल टाइम आस अल्वेज अस्ता बेबी लिप्री राइड अ रहल दोस्ता बाल लिएmat बाल टाइम